Hello friends, welcome to Jarvis campus. थे उसके थियरम नंबर 10.1 के बारे में। तो क्या है यहाँ पे वो जानते हैं। तो हमें यहाँ पे बोला गया है कि एक सर्कल होता है, तो सर्कल के अंदर अगर हम दो इक्वल कॉर्ड लगाते हैं, इक्वल कॉर्ड अगर बनाते हैं, तो दोनों ही कॉर्ड को अकॉर्डिंग, दोनों ही कॉर्ड को अकॉर्डिंग अगर रेडियस हम यहाँ पे ज्वाइंट कर देते हैं, तो यहाँ पे ये जो एंगल दिख रहे हैं, यहाँ पे ये जो एंगल दिख रहे हैं, तो वो दोनों ही एंगल कैसे होंगे, इक्वल होंगे, राइट। तो उसके ही अकॉर्डिंग एक थियरम है, देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे थियरम का स्टेटमेंट क्या है वो देख लेते हैं पहले। तो Theorem 10.1 है, equal chord of a circle subtend equal angle at a centre. यानी कि यहाँ पे सबसे पहले तो हमें क्या दिया गया है, इक्वल कॉर्ड दी गई है एक सर्कल का। तो यहाँ पे एक सर्कल पहले तो कंस्ट्रक्ट कर लेते, राइट। फिर यहाँ पे दो कॉर्ड ले लेते, ए बी और सी डी, राइट। यहाँ पे सर्कल जो है उसका सेंटर हम दे देते, ओ नेम दे देते उसको। तो यहाँ पे हमें क्या गिवन है, A B is equals to C D दिया गया है, कॉर्ड है दोनों ही, राइट। हमें यहाँ पे क्या प्रूव करना है, तो यहाँ पे ये जो सेंटर है उसको कॉर्ड के दो पॉइंट जो है वहाँ पे ज्वाइंट करते हुए, यानी कि ये जो ए ओ बी और ये जो सी ओ डी एंगल दिख रहे हैं वो दोनों ही एंगल हमें इक्वल दिखाने हैं। तो कैसे दिखाएंगे वो यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाओगे यहाँ पे दो ट्रायंगल दिख रहे हैं, A O B and C O D. तो आप बोल पाओगे ये दोनों ही कॉन्ग्रुएंट होंगे, कैसे, तो चेक करते हैं पहले। तो यहाँ पे इन अ ट्रायंगल पहले प्रूफ क्या है वो देख लेते। तो कि in a triangle A O B and C O D हम लिख सकते हैं O A equal to O C and O B equal to O D. क्यों ये दोनों इक्वल क्यों होंगे, क्योंकि ये चारों ही क्या है, रेडियस है, तो ये सब इक्वल होंगे, राइट। फिर हमें यहाँ पे बोला ही गया है कि ए बी इक्वल टू क्या है, सी डी। तो यहाँ आप देख पा रहे होगे कि हमने triangle A O B and C O D के तीनों के तीनों साइड इक्वल दिखा रहे, तो बाय एस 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 रूल हम बोल पाएंगे ये दोनों ही ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होंगे। तो बाय सी पी सी टी हम ये भी बोल पाएंगे कि A O B and C O D दोनों ही एंगल क्या होंगे, इक्वल होंगे, राइट। तो यही तो हमें प्रूव करना था, देख लीजिए। तो यहाँ पे हमने ये Theorem 10.1 प्रूव कर दिया। आपको याद रखना है कि दो कॉर्ड इक्वल होती है तो उसके अकॉर्डिंग जो एंगल्स बनते हैं सेंटर के नियर वो भी कैसे होंगे, इक्वल एंगल होंगे। Thank you.